बुद्वार देर शाम थाना नाई की मंडी स्थीत मीरा हुसैनी चोराय पर स्थीत प्लास्टिक का फर्नीचर बेचने वाली एक दुकान में अचानक भीशन आग लगी आग लगने से शेत्र में अफरा तफ्री का माहौल बन गया आग इतनी भीशन थी की देखते ही देखते दुकान में रखा सारा सामान जलकर खाक हो गया दरसल घटना उस समय की है जब दुकान मालिक दिरेंद्र जैन अपनी दुकान बंद कर अपने घर पहुचा ही था तबी शेत्रिय लोगों ने आग लगने की सूचना दुकान मालिक को दी वही मौके पर पहुची फायर ब्रिगेड अधिकारी का कहना था कि आग काफी बीशन थी जिसको बुझाने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ी काफी बहुत भी शड़ाती इसनों उपर भी घर पे उपर भी हैते थे तो वह भी पूरा घर पुरा अदलाब खराब खताम हो चुका है उसको फूरा पलस्तर उसका जो भी फरस्ता सब मीचे बढ़ातर का निशार दूर भी दूर से पहुचा है बिल्कुल पूरी दुकान इसाब से आग भी निपाई फाइब अप्रे फॉन करा तो वह तो फूरी तो अल्का सालिये तुग है उससे पहले बहुत पूरा नुक्सान 5-6 लाग रुप का नुक्सान है पूरा माल दुकान में भरा हुआ था कि दूकान थी और उपर आवास था और उसमें आग लगी और थोड़ी सक्री गली होने के नापे हमको हजपाई फैला करके और बड़ी जल्दी कारवाय करके आग को पूर्णरों बुझा दिया रहा है कोई मिस्टर जेयन है यह प्लास्टिक की दूकान जो टब है इस तरहां जो वी प्लास्टिक आइकम है वो समय त्थे कोई जेयन साब की है यह बता रहे हैं कि हम दुकान बंद करके दुकान नीचे सतर गिरा के चले गए थे जब आग आए तो आग लग गई थे तो बाद में इसकी और जानकारी होके फिर पता चलेगा किस से आग लगई